बच्चों, एक physics टीचर हैं anubhav shrivastava sir, और उनका एक channel है theory of physics. उसमें वो एक्सपेरिमेंटली कुछ चीजें दिखाते हैं और उससे बच्चों में क्यूरियोसिटी क्रिएट करते हैं, physics के फंडामेंटल से एक मैजिकल टच देकर बहुत सुंदर तरीके से समझाते हैं। उन्होंने एक पर्टिकुलर वीडियो भी मैंने उनका यहाँ पे लिया हुआ है। उस पर्टिकुलर वीडियो में उन्होंने दिखाया कि inclined plane पे नीचे से ऊपर किसी व्हील को कैसे चढ़ाएंगे, और उसके लिए उन्होंने एक्सप्लेन किया कि एक सेंट, एक बड़ा सा पत्थर उन्होंने ऊपर उस पे लगा दिया था, जिससे कारण सेंटर ऑफ मास जो है वो ऊपर चला गया और वो नीचे आने की कोशिश करेगा। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है, बहुत मजेदार वीडियो है। पर अब मैं चाहता हूं कि इस इंटरेस्टिंग वीडियो का मैथमेटिकल एप्लीकेशन कैसे हो, इसको कैसे समझे। क्या कहीं भी पत्थर लगाने से काम चलेगा? क्या कहां पत्थर लगाने से क्या होगा, किस जगह से? क्योंकि JEE Advanced में जब सवाल आएगा तो वो ये तो नहीं पूछेगा कि ऊपर क्यों गया, वो ये पूछेगा कहां पत्थर लगाने पे किधर जाएगा, किस तरह की सिचुएशन में क्या होने वाला है, इसके बारे में मैथमेटिकल साइंटिफिक एनालिटिकल एनालिसिस की बात करेगा। तो let's try to see the same thing in a numerical form in a question. I am going to make a question on this, और इस क्वेश्चन को कैसे JEE Advanced के साथ मिलाया जा सकता है और उस पर कैसे सवाल आ सकते हैं, इसकी हम चर्चा करने वाले हैं। Now we are going to see that video. अभी मैं सिखाना चाहता हूं वो मैं ऑनलाइन के थ्रू हर जगह पहुंच जाऊं, और मैं इसकी पूरी कोशिश कर रहा हूं इस साल से, इसीलिए मैं फुल ईयर कोर्स ला रहा हूं क्लास 11th का, क्लास 12th का और ड्रॉपर का for JEE Advanced and Mains. Thank you very much. हाँ, तो सिचुएशन ये है कि एक व्हील आपका एक inclined plane पे रखा हुआ है। इस बात को समझने की अपन कोशिश करते हैं। सबसे पहले ये सोचते हैं कि व्हील, नॉर्मल व्हील क्या inclined plane पे रखा जा सकता है सिर्फ, या ऊपर जा सकता है? तो देखते हैं कि क्या सिचुएशन है। तो अगर आप देखें सिर्फ ये व्हील रखा हुआ है तो उस पर तीन फोर्सेस लग रहे हैं। ऑब्वियसली रफ सरफेस होगी तो इस पर तीन फोर्सेस लग रहे हैं। Number one is friction, number two is normal, number three is mg. अगर आप देखें ये जो पॉइंट ऑफ कांटेक्ट है ये जगह पर, तो फ्रिक्शन जो भी होगा वो यहीं पे लगेगा, जिस दिशा में जरूरत पड़ेगी उस दिशा में लगेगा, स्टैटिक फ्रिक्शन है। नॉर्मल भी यहीं से पास हो रहा होगा। लेकिन अगर एमजी देखा जाए तो इस व्हील का एमजी जो है वो वर्टिकली यहां से इधर की तरफ आ रहा होगा एमजी, तो इस रिंग का एमजी जो है वो इधर की तरफ है, यानी all three forces are not passing through the same point. If all three forces are not passing through same point, तो obviously it can never be in equilibrium. और ये इसको किधर चलाएगा, तो अगर इस पॉइंट के अबाउट मैं देखूं तो ये इसको यू टॉर्क दे रहा है, इसका मतलब है ये इसको नीचे ही गिराएगा। इसका मतलब है कोई भी व्हील अगर inclined plane पे रखा जाए, जो सर्कुलर सिमेट्रिक व्हील है वो कभी भी inclined plane पे रुका नहीं रह सकता, क्योंकि वो उसको नीचे गिरा देगा, क्योंकि एमजी का टॉर्क उसको नीचे गिरा देगा। अब बात आई कि क्या कुछ भी अरेंजमेंट ऐसा कर कर हम यहां पर ऐसा कर दें कि इस पूरे सिस्टम का सेंटर ऑफ मास भी इसी पॉइंट ए से पास कर जाए, तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं अगर वो ए से पास कर जाएगा सेंटर ऑफ मास तो ये इक्विलिब्रियम में रह सकता है, और अगर उसका सेंटर ऑफ मास इस वर्टिकल लाइन के इस तरफ आ जाएगा तो वो उसको ऊपर भी उठा सकता है, क्योंकि उस केस में अगर मान लो सेंटर ऑफ मास इस सिस्टम का यहां आ गया होता तो इस पॉइंट के अबाउट ये इसके ऊपर जो टॉर्क लगा था वो इसको यू घुमाना चाहता तो ऊपर आ जाता। तो जैसा कि सर ने बोला कि ऊपर लगा दिया, तो अगर आपने यहां पे ब्लॉक लगा दिया होता तो कोई फायदा नहीं होता आपको ब्लॉक कहीं भी, और जो बॉल लगाई सर ने लोहे की, वो अगर आपने यहां लगा दी होती, यहां लगा दी होती, यहां लगा दी होती, भले ये भी ऊपर है लेकिन इससे वो रुक नहीं पाता, उसको डेफिनेटली वो नीचे ही गिरता। तो इसका मतलब है कि सेंटर ऑफ मास हमें कहां लाना है, इस लाइन के इधर की तरफ, तो बॉल को इधर लगाना पड़ेगा। तो अगर हमने इस थर्माकोल की बॉल का मास नेग्लिजिबल माना तो हमें यह क्लियर होना चाहिए सबसे पहले कि बॉल कहां लगनी है। तो बॉल को लगने के लिए हमारे पास जो अवेलेबल स्पेस है वो ये वाला है, this is the available space, ball को यहां पे लगाना पड़ेगा। तो they can ask you this question, what is the mathematically वो सवाल पूछ सकते हैं कि what where is the what is the probability of putting a ball of mass m such that it will roll up, roll up करें उसको लगाने की। तो ऑब्वियसली पूरी रिंग में हम कहीं भी लगा सकते हैं, तो इस रिंग की लेंथ और पूरी रिंग की लेंथ का रेशियो जो होगा वो उसकी प्रोबेबिलिटी भी आ जाएगी। तो ये मैथमेटिकल पॉइंट भी हो गया। अब मान लीजिए कि इसका मास जो है, इस वाली बॉल का मास m है जिसको मैंने mg फोर्स लगाया, और जो मैं बॉल हमारे पास हमारे पास दे रखी है इसका मास जो है m1 है, m1 जो है वो बड़ा है m से। अब वो बोल रहा है कि m1 की मिनिमम वैल्यू बताओ कि ये बॉल जो इस, ये मिनिमम वैल्यू बताओ कि ये ऊपर उठ जाए, या m1 कम से कम कितना हो कि ये ऊपर उठ जाए। अब आपने कहा m1 लगाना तो आपको ऐसा पड़ेगा कि इधर उठ जाए, तो m1 की मिनिमम वैल्यू लगाओ कि ये ऊपर उठ जाए। तो हमें देखना है कि जब हम कोई भारी चीज लगाते हैं तो सेंटर ऑफ मास की तरफ शिफ्ट होता है। तो अगर इसका centre of mass m mass तो यहां है, m1 अगर हमने यहां लगाया होता तो इसका सेंटर ऑफ मास इस लाइन में आना होता और यहां पे लगाना पड़ता, तो ये m1 के करीब है। ये अगर m1 के करीब है तो m1 हमें बहुत ज्यादा लेना पड़ता। अगर मैंने m1 को यहां लगाया होता तो भी ये इतना दूरी हमारे पास मिल रही है। तो सबसे ज्यादा दूरी अगर हमें m1 की मिल जाएगी तो हमें m1 की वैल्यू कम से कम चाहिए होगी। इसका मतलब है हमें m1 को इस पॉइंट पर लगाना पड़ेगा। अगर m1 को इस पॉइंट पर लगाएंगे तो ये मिनिमम मास रिक्वायरमेंट होगी ताकि वो ऊपर की तरफ रोल कर जाए, यानी m1 की मिनिमम मास रिक्वायरमेंट के लिए हमको यहां लगाना पड़ेगा। मोटा मोटा इस पे भतेर सवाल बन सकते हैं। यू गॉट द आइडिया कि सेंटर ऑफ मास इस लाइन के राइट में होना चाहिए तभी ये ऊपर चढ़ेगा। इस पर न्यूमेरिकल अच्छे बना सकते हैं, जेईई एडवांस लेवल के, ओलंपियाड लेवल के अच्छे सवाल बना सकते हैं। I hope it is clear. Thank you very much.